धनू और मेश लव कमपेटेबिलिटी धनू और मेश का मैच विस्पोटक और मज़ेदार है वे दोनों पाजिटिव, इमोशन और सोशल होते हैं इस जोडी में प्रेम समबंध वास्तव में टेजी से बढ़ते हैं क्योंकि वे कई मायनों में एक जैसे हैं धनू और मेश की जोडी एक ऐसी जोडी है, जो एक दूसरे के साथ तुरंट जुरती है और वे दोनों एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं धनू को यह बात पसंद है कि मेश जातक कभी इर्ष्या नहीं करते हैं एक प्रेम मैच में दोनों व्यक्तियों को एक ही प्रिष्ठ पर होना होता है लेकिन कई मामलों में यह मुश्किल होता है मेश को रिष्टों में stability चाहिए बही धनू रिष्टों में लगातार नए पन की तलाश करते हैं राशिचक्र के अनुसार धनू और मेश में चार घरों का अंतर है दोनो अगनी की साइन है आग और आग का मिलन बेहद अच्छा होता है धनू और मेश संबंधों के फायदे धनू और मेश को एक शक्तिशाली जोड़ी माना जाता है वे दोनो गुरु और सूर्य द्वारा शासित है उनके रिष्टे में बोर्यत के लिए कोई जगह नहीं होती आईए जानते हैं धनू और मेश संबंधों के कुछ फायदे धनू और मेश की जोड़ी में दोनो अगनी तत्व की राशी है उनके बीच ततकाल तालमेल होने की संभावना है मेश धनू का रिष्टा प्रेम और करुणा से बंधा एक रिष्टा हो सकता है धनू और मेश की जोड़ी के रिष्टे में धनू मेश की ताकत की प्रशंसा कर सकते हैं और उनकी उपस्थिती में खुद को सेफ फील करते हैं उनके बीच अच्छी कैमिस्ट्री देखने को मिलती है और वे अधिक से अधिक समय साथ बिताना पसंद करते हैं एक और पहलू है जो इन राशियों के बारे में समान रूप से सराहनिय है वह यह की वे एक टीम के रूप में एक साथ काम करने की इच्छा रखते हैं वे एक दूसरे की एनरजी और फोकस को एप्रेशियेट करते हैं धनू और मेश संबंधों के नुकसान मेश का डॉमिनेटिंग नेचर धनू को अपनी इंडिपेंडेंस का मजा नहीं लेने देता धनू और मेश अट्रेक्टिव कपल बन सकते हैं यदि वे नीचे दिये गए कुछ पाइंट्स को ठीक करने की दिशा में काम करें धनू एक बेचलर साइन है जिस पर प्रस्ट करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है वहीं रिष्टों के प्रती इमानदार मेश को यह बात परिशान कर सकती है फायर साइन होने के कारण भी धनू के साथ मेश को बेहत पेशिंस के साथ काम लेना होगा नहीं तो कभी भी ज्वाला मुखी फूट सकता है मेश का केरिंग नेचर धनू को डोमिनेटिंग लग सकता है ये बातें कभी कभी विवाद की शकल भी ले सकती है धनू और मेश व्यवाहिक अनुकूलता आग कभी भी नियंतरित नहीं होना चाहती है और नहीं ऐसा कोई संकेट देती है किसी किस दिशा में बढ़ेगी धनू और मेश का संबंध एक दूसरे को परियाप्त, स्वतंतरता और स्थान देने पर आधारित होना चाहिए और जब ऐसा किया जाता है तो धनू और मेश की मैरिज लाइफ अनुकूई हो जाती है मेश को धनू की फिलोसफी पसंद है वहीं धनू की बचत करने की आदत मेश को पसंद है दोनों मिलकर अच्छी लाइफ बिता सकते है वे दोनों अपने स्पार्क को जीवित रखने और अपनी शादी में अधिक creativity और excitement जोडने के लिए कई तरह के काम करते हैं इससे उन्हें एक दूसरे के साथ जोडने के ज्यादा मौके मिलते हैं धनू और मेश अपने relation को लंबे समय तक बनाये रखने के लिए एक दूसरे के लिए सिक्रिफाई करने को भी तयार होते हैं धनू और मेश sexual अनुकूलता धनू और मेश स्वभाव से बहुत competition वाले होते हैं और बेड़ पर समान प्रतिस्परधा रखते हैं इस युगल का शारिरिक रूप से एक होना बेहद विस्पोटक हो सकता है आएए इनकी सेक्स लाइफ के बारे में अधिक जाने मेश और धनू एक दूसरे के साथ काफी सहच होते हैं उन्हें हर बात बोल कर नहीं बतानी पड़ती जिससे उनकी सेक्स लाइफ अधिक अनुकूल होती है मेश सेक्सुली अधिक इंटिमेट होते हैं धनू को मेश का साथ मिलने पर सुलगने में देर नहीं लगती और वे जल्द ही मेश के लिवल तक पहुँच जाते हैं मेश राशी के लोग बहुत सेक्सुल होते हैं और धनू का साथ मिलने से वे और अधिक कान्फिडेंस से भर जाते हैं वे दोनों ही अपना इंटर्नल लव शो करने के लिए फिजिकल रिलेशन को अपना मार्ग बनाते हैं निशकर्ष के तौर पर कहा जा सकता है कि धनू और मेश दोनों ही एक दूसरे के लिए एक बहतर विकल्प हो सकते हैं उनमें कई बातें एक जैसी होती हैं जिससे वे अपने रिष्टे को अधिक बहतर धन से नियंत्रित कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको ये विडियो पसंद आया तो माई नेक्स्ट न्यूस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें